हाई फ्रेंज आप लोग कैसे हो अज मैं एक न्यू डिजाइन के साथ जोड़ रहा है यूट्यूब पे यह इसमें मैं आप लोगों को पेंटिंग करके बताऊंगा और पूरी बेट शीट भी शेयर करूंगा और फ्रेंज मैं यह यह बेट शीट पहले भी अपलोड कर दिया था और उसमें पेंटिंग करना नहीं बताया था आप लोगों को और मैं यहां पर पेंटिंग और किस तरह मैंने डिजाइन किया सब आप लोगों को शेयर करूंगा इसी वीडियो में और मैंने यहां पर क्रेंशन कलर एट किया जोए कि रोज में क्रेंशन और वाइट क्छार हो जाएँ पेंटिंग करने के लिए यहां पे मैं पैंटिंग आपको शेयर करूँँगा और बेड़शीत की सारे डिजाइन भी सेयर करूँगा इसी वीडियो में तो इस वीडियो में लाज्य मिंडे तक देखना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना दूलेगा अबर आप नए हो या वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना दूलेगा सब्सक्राइब करने से क्या होगा कि हमारी यह वीडियो की नाटिफिक ह temple क्रिकन से लॉग भाग रहाए गां वहां पर ं कि वाइट करेंगें अ है जुआ मैने क्रिमजन कऊलरेट कर दिया और उपर से जो हमारा भाग श्टा है फ्लावर। का कि वैपन हुmt कलडेट करेंगे और हेल देंगे और यह हमारा वाइट कलर हो गया और यह सब वीडियो आप देख रहे हो ताली प्रिंटिंग पर और यहां पर मैं आप लोगों को प्रिंटिंग करना बताता हूं जो भी हमारे फ्रेंस हैं अगर डिजाइन उनको पसंद आई हो आसानी से वीडियो के जरीए वह प्रिंटिंग और फ्रेंस पहले हमको क्रेंशन कलरेट करना है फ्लावर में और बार में हमको वाइट कलरेट करना है यह है ताली प्रिंटिंग अगर आप आप आडर देना चाहते हो तो आडर दे सकते हो हमारे वाट्सप नंबर पे कंटेक्ट करके और आप बेश्चित प्रिंटिंग जानते हो तो इस वीडियो के जरीए से आप भी कर सकते हो और फ्रेंज यहां पर हमारी जो फ्लावर की ऊपरी लीफ है सब तैयार होगी है और आपको यहां पर एक एक लीफ तैयार कर नहीं है मैं भी एक एक लीफ तैयार कर रहा हूं और हमारा जो एक लीफ का जो भी पार्ट है उसके नहीं चाहिए हमको जल्द से जल्द कम्प्लीट कर देना है ताकि दोनों जो कलर हैं आपस में मिक्स हो जाए और हमारी पेंटिंग थोड़ा अच्छी दिखे और फ्रेंड से यह बहुत ही खुबसूरत डेजाइन है जो है कि मैं अभी इसी वीडियो में आप लोगों पुझ किया आपकें उभी हो धंडेशी प्रेंग करना चैना चैना होते हैं आपही कर देखिए हैं आला कम्झा है द तक घ्रचन करना आप कहा है कि यहा थे जो एक बाह्त बहुत लू है और चैनाओ करना दो pa भारा ले इस सके बांद में लावर जो नीचे वाली लीफ है समय के एक तरफ से कलर को एड कर दिया लेकिन आपको ऐसा करना नहीं है आपको एक एक लिफ है त्यार करनी है जिस तरह मैंने उपर से त्यार की उपर वाली लीफ फ्लावर की तो यहां पर हमको यहां पर है से बरीड थोड़ा सा नीचे से शेड़ दे दे गए ताकि हम Options फ़र डार्क दीखे नीचे वाला पार्ड है यह हमको एमने से ग्रिन थोड़ा सी अलका बारीक शेड़ दिया आप ब्लैक भी यूज़ कर सकते हो लेकिन बलेक हमको आप लोगों को हलका बहुत हलका यूज करना है तो हमको थोड़ा हलका जिसे डार्क दिखाना है तो आपे लीफ वाला कलर भी यूज कर सकते हो शिप नीचे वाली लीफों में यहां पे यह हमारा हो गया और फ्रेंस यह वीडियो आप लोगों कैस चालिकारी भी हैं वाड़साइप और यह की और हम को यहां पर ऊपर सेेट करना है मैं को यहां पर सेट रहेंगा थोड़ा थोड़ा हमारा सेट नीचे की तरफ थेखेग만 को शेट में देना थिख रहेगा इसे धबर्स इम देख रहेंगे को यह एक बराबर शेड रहना चाहिए और अगर आप अ चालर लगा दे रहे हो तो आपको फेंटिंग थुरा पास्ट करनी है और वाईसे तो आप पर एक एक लिफ करेंगे तो ही ठीक रहेगा यहां पर और मैं सब कलर एक ही बार लगा दिया तो आप लोगों को ऐशा नहीं करना है प्रेंस जिस तरह मैंने यहां पर यह Leaf कम्पलीट की थी उसी तरह बाकी Leaf लोगों को कम्पलीट करनी है और यह Color मैंने साथ में लगा दिया तो आपको ऐशा करना नहीं एक एक Leaf को एक Leaf तायर करनी है और उसी तरह करेंगे तो भी ठीक रहेगा आप आपके लिए और यह हमारा शेट हो गया और फ्रेंज से यह हमारा फ्रावर कंप्लेट होने जा रहा और आप इस वीडियो की जरहे है या पेंट करना चाहते हो तो प्रेंट कर भी सकते हो बहुत इजी पेंटिंग है और यह सब वीडियो आप ताली पेंटिंग पे देख रहे हो फ्रेंज हमारे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना बुलेगा ताकि सब्सक्राइब करने से क्या होगा हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेसन आपकी मोबाइल पे पहुंचे की और हमारी हर निव डिजाइन से जुड़ेंगे आप और मैं आप लोगों के लिए नए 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 डिजाइनों के साथ जूडता हूं बेट्शिक प्रेंटिंग और यह भी यह डिजाइन आप लोगों को कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में अपनी कमेंट बेजिएगा और सबसे आखरे में यह बीच वाला पार्ट करना है और फ्रेंज यहां पर हमारी डिजाइन कंप्लेट हो गई जो है कि फ्लावर की डिजाइन और यहां पर मैं आपको शेयर करूंगा लीफ प्रिंट करके और वीडियो में लास्ट बने रही है कि किस तरह मैंने डिजाइन की है इस लिएर में शेयर करूंगा उटो कई यह वाइड कलर से हमको लास्ट में यह थोड़ा लिफ में निटरा डिजाइन बनानी है ताके हमारा फलावर थोड़ा, बरा, दिखे यह हो गगी how the jour is. यह दिजाइन सबसे आखरी में बनानी है फ्रेंज यह हमारी फोगी फ्रेंज जो की यहां पर हम लीफ प्रिंट करेंगे और लीफ में बीच वाले भाग पार्ट में जो कि मैंने गोल्डेन इलो यूज किया हैं हमारा गोल्डेन इलो हो गया जो की हम एड़ कर दे रहा है अब इसके बादन सेब ग्रीन यूज़ करेंगे जो अकि यह हमारा सेब ग्रीन हो गया और यह हमारा सेब ग्रीन एड कर दिया मैंने आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी आप कमेंड बॉक्स में अपने कमेंड भीज़ेगा अगर आडर देना चाहते हो पेंडिंग के लिए आप आडर भी दे सकते हो हमारे वाटसप नंबर पे कंटेक्ट करके जो कि मैं वाटसप नंबर वीडियो में एड किया और उस पे आप कंटेक्ट कर सकते हो और बिंडिंग करवा सकते हो यह हमारी वीडियो कंप्लीट हो गई फ्रेंज अभी मैं आप लोगों को शेयर करूंगा कि किस तरह मैंने और हमारा शेट होगया फ्रेंज आज के लिए बस इतना ही नेक्स टाइम मैं आप लोगों के नई वीडियो के साथ जुड़ूँब यूटूब पे यह ताली पेंटिंग और फ्रेंज मैं भी शेयर करूंगा पूरी बेट सीट किस तरह मैंने डिजाइन की है तो फ्रेंज आप देख सकते हो कि किस तरह मैंने डिजाइन की है यह बहुत ही खुब्सूरत डिजाइन है और इससे पहले मैं यूटूब पे आप लोगों को शेयर कर दिया था यह डिजाइन बट पेंटिंग करके नहीं बताया था तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को ब हमारी हाँ नियू डिजाइन से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुली गया ताकि हम आप लोगों के लिए और भी नई वीडियो के साथ जुड़े और आगर आप और देना चाहते हो तो आड़र दे भी सकते हो फ्रेंज आज के लिए बस इतना है नेक्स ताइम मैं नहीं वीडियो के साथ जुड़ेंगा बेट शीट पेंटिंग फ्रेंज अला आफिस